जिस घर में झगड़ा नहीं अपितु प्रेम है, वह घर तीर्थ स्थान बनेगा, अयोध्या बनेगा और राम जी वहाँ निवास करेंगे। तीर्थ में रहो, ये ठीक है, परंतु तुम अपने शरीर को, घर को तीर्थ जैसा बनाओ तो उत्तम है। अयोध्या का जिस घर में पाठ होता है वह घर अयोध्या बनाए जैसा बनता है। घर में भाई लोग अयोध्या कांड का पाठ करें तो झगड़ा हो ही नहीं। अयोध्या कांड का ये फलश्रुति है कि अयोध्या कांड का जहाँ पाठ होता है वहाँ युद्ध नहीं होता, वहाँ कलह नहीं होती। उस घर में हनुमान जी के पास दीपक जलाकर हनुमान जी को रामायण सुनाओ। ग्रंथों में लिखा है कि राम जी महाराज स्वयं स्वधाम पधारे, तब उस हनुमान जी को साथ गए नहीं, हनुमान जी यहीं पर रह गए। तुम अयोध्या गए हो, होंगे। अयोध्या में सरयू गंगा के अनेक घाट है। सरयू गंगा का प्रवाह अति विशाल है। वहाँ एक घाट का नाम है गुप्त घाट। अयोध्या साधु संत ऐसा कहते हैं कि श्री राम जी यहाँ पधारे और यहीं से गुप्त हुए, स्वधाम पधारे। अयोध्या की प्रजा को प्रभु ने मुक्ति दी। राम जी ने हनुमान जी से कहा, तुम तुम में है, तुम चलो। परंतु हनुमान जी ने मनाही की कि मुझे नहीं जाना। जब तक श्री राम नाम का जगत में है, श्री राम कथा जगत में है, तब तक मैं जगत में रहूँगा। मुझे बैकुंठ में भी आना नहीं है। श्री राम नाम और श्री राम कथा में मुझे बहुत आनंद आता है। श्री राम कथा सुनने के लिए हनुमान जी यहीं पर प्रतिपरि रहे, बैकुंठ नहीं गए। हनुमान जी महाराज अगर सप्त चिरंजीवियों में हनुमान जी की गिनती है। अश्वत्थामा, बलि राजा, व्यास, हनुमान, विभीषण, कृपाचार्य और परशुराम ये सात चिरंजीवी है। जहाँ जहाँ श्री राम का श्री राम का कथा, श्री राम का कीर्तन और श्री हनुमान जी वहाँ हाथ जोड़कर मस्तक नमाकर प्रेम पुलकित अश्रुभरी आंखों से तल्लीनता सुनते हैं। राम की भक्ति में इनमें समाई हुई है। हनुमान जी राक्षसों का, राक्षसों वृत्तियों का विध्वंस करने वाले हैं। जहाँ श्री राम कथा होती है वह हनुमान जी पदार्थ महाराज पधारते हैं, परंतु पीछे कथा में कुंभकर्ण की स्त्री भी आती है। कुंभकर्ण युद्ध में मर गया और उसकी स्त्री विधवा हुई तो भगवान के पास आकर कहने लगी, अपने पति के बिना अब मुझे किसका सहारा है, अब मैं कैसे व्यतीत करूं? मेघनाथ भगवान ने कहा, तुम नाटक चेटक चेटक में जाया कर। कुंभकर्ण की विधवा पत्नी ने कहा, मैं वहां नहीं जाऊंगी, मैं पतिव्रता स्त्री हूँ, तुमने मेरे पति को मारा है, इसलिए मैंने तुम्हारे साथ वेर बढ़ाया है, इसलिए जहाँ पर लोग तुम्हारी कथा हो करते हैं वहाँ मैं जाऊंगी। कथा में बैठा हो अथवा हाथ में माला ली हुई हो तो तुरंत कुंभकर्ण की स्त्री निंदा देवी आकर खड़ी हो जाती है। दो चार रात्रि का जागरण हो तो भी नाटक सिनेमा में नींद नहीं आती। कथा हंसने के लिए नहीं, ज्ञान के लिए है। श्री राम कथा जहाँ होती है हनुमान जी महाराज अवश्य पधारते हैं। एकनाथ महाराज के चरित्र में एक सुंदर प्रसंग है। एकनाथ महाराज सुंदरकांड की कथा कर रहे थे। श्री सीता जी की खोज में समुद्र का उल्लंघन करके हनुमान जी लंका में आए, खोजते खोजते अशोक वन में गए। श्री सीता जी जहाँ हो वही अशोक वन है। श्री सीता जी पराभक्ति का स्वरूप है। भक्ति जहाँ हो वहाँ शोक नहीं होता। एकमात्र महाराज की कथाएं कहा कि हनुमान जी जिस समय अशोक वन में आए उसमें वहाँ के वृक्षों और लताओं पर श्वेत पुष्प खिल रहे थे। एकनाथ जी महाराज की कथा हो रही थी, उसमें नियम अनुसार हनुमान जी भी वहाँ कथा सुनने पधारे। हनुमान जी ने प्रकट होकर एकनाथ जी महाराज की इस बात का विरोध किया। हनुमान जी ने कहा, महाराज तुम ये गलत कर रहे हो। मैंने उस समय अशोक वन में अपनी आंखों से प्रत्यक्ष रूप से फूल देखे हैं, ये सफेद नहीं परंतु लाल थे। एकनाथ महाराज ने कहा, मैं तो अपने राम जी को रिझाने के लिए कथा करता हूँ, मुझे जैसा दिखाई देता है वैसा ही वर्णन करता हूँ। ये झगड़ा अंत में श्री रामचंद्र जी के पास पहुंचा। राम जी ने कहा, तुम दोनों सत्य हो, फूल तो सफेद ही थे, परंतु हनुमान जी की आंखें उस समय क्रोध से लाल हो रही थी, तो इसलिए उनको ये लाल फूल दिख रहे थे। हनुमान जी रामायण सुनने आते हैं। जीवन में किसी की भी संकट प्रसंग आवे तो हनुमान जी को तुम रामायण सुनाओ। शास्त्र में लिखा है कि हनुमान जी को रामायण सुनाता है उसके लिए सभी ग्रह अनुकूल हो जाते हैं। छोटी छोटी दशा आवे तो शनि महाराज कितनों को धक्का मारते हैं। शनि महाराज को देव स्वरूप, शनि महाराज की दृष्टि कोई शत्रु नहीं है, कोई मित्र नहीं है। लोग कहते हैं कि शनि महाराज कुपित है। अरे शनि महाराज किसी से कुपित नहीं है। शनि महाराज तो किए हुए कर्मों की सजा देते हैं, मनुष्य को उसके पाप की सजा देते हैं। तुम हनुमान जी को रामायण सुनाओगे तो शनि महाराज राजी होंगे। तो हनुमान जी को रामायण सुनाता है उसके पाप जलते हैं। इसलिए हमें हनुमान जी को तुम हमेशा रामायण सुनाओ। जब भी समय मिले हनुमान जी को तुम रामायण सुनाओ। दीपक कर के घर में हनुमान जी को रामायण सुनानी चाहिए।